लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिएगा। जो कंप्लीट बैच है KVS का, पीआरटी का, वो भी आप करियर will app download करके एक बार देख सकते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन है जो देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी अभी हो जाता है, क्योंकि अगर आपको इन्फॉर्मेशन ना दे दी जाए तो उस चक्कर में कहीं और से आप गलत रिसोर्सेज से भी जुड़ जाते हैं। ठीक है, don't worry. First का बी देखते हैं, इसमें आंसर कोई सही दे पा रहा है कि नहीं। इसमें सभी के आंसर्स गलत हैं, उसका रीजन अभी समझते हैं। एन ईवीएस टीचर, यानी आप क्या हैं, एक एनवायरमेंटल स्टडीज यानी पर्यावरण अध्ययन के टीचर हैं, एनवायरमेंटल साइंसेस के नहीं, एनवायरमेंटल साइंसेस के नहीं। अगर आप KVS का सिलेबस देख रहे हैं तो वहां पे एनवायरमेंटल साइंस पूछा जा रहा है आपसे, यानी एक्स्ट्रा जितने भी क्वेश्चंस हैं साइंस से रिलेटेड वो भी पूछ लिए जाएंगे, डेप्थ में जाएगी बात। लेकिन जब आप CTET के लिए पढ़ते हैं तो एनवायरमेंटल स्टडीज है टॉपिक का नाम, यानी पर्यावरण अध्ययन है। थर्ड टू फिफ्थ तक एनवायरमेंटल स्टडीज ही होता है, साइंसेस फिर आगे की डिफिकल्टी लेवल पे जोड़ा जाता है। An EVS teacher has a student from Abu Dhabi. Abu Dhabi कहाँ है? यूएई में है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। इस पे चैप्टर है आपका एनसीईआरटी में, उसी से ये बात कही जा रही है। तो एक बच्चा है आपकी क्लास में जो अबू धाबी से ज्वाइन कर रहा है। The teacher has her online class scheduled at 10 AM। और टीचर की जो क्लास है वो ऑनलाइन क्लास है, इसीलिए अबू धाबी से बच्चा देख पा रहा है, ऐसा नहीं कि दौड़ते हुए आएगा अबू धाबी से इंडिया में पढ़ने के लिए सुबह सुबह स्कूल में। What time will the student attend her online class from his home in Abu Dhabi? यानी बच्चे को किस समय अपने घर से तैयार होकर बैठ जाना है स्क्रीन के सामने अगर उसको इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग अबू धाबी से क्लास लेनी है। बताइएगा बताइएगा बताइएगा, फटाफट से बताइएगा। हम्म <clears throat> डेढ़ घंटे का अंतर है एग्जैक्टली साढ़े आठ बजे। भाई आप अगर दुबई में रह रहे हैं, आप अबू धाबी में रह रहे हैं या यूएई की किसी भी कंट्री में रह रहे हैं, किसी भी जगह पर रह रहे हैं, तो क्या है डेढ़ घंटा पीछे है वो आईएसटी यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है ये, इसके डेढ़ घंटा पीछे है। तो इसका जो आंसर होना चाहिए था वो कायदे में बी होना चाहिए था, बट इन्होंने साढ़े आठ कहीं लिखा नहीं है, क्योंकि दस बजे में से हम डेढ़ घंटा घटा देंगे तो सुबह के साढ़े आठ, तो हमारे यहाँ दस बजे हैं तो वहां साढ़े आठ बजे बच्चे को बैठना पड़ेगा, क्योंकि वहां के टाइम से डेढ़ घंटा आगे है। ठीक है इतनी बात। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तो इन्होंने एक भी ऑप्शन सही नहीं दिया, तो इसमें फ्री के नंबर मिले हैं। जो आपकी ऑफिशियल आंसर की है वो कहती है नाइन, नाइन का मतलब होता है फ्री टू ऑल, यानी जो भी आपने उत्तर लगा दिया होगा फ्री के नंबर आपको मिल जाएंगे, क्योंकि इनकी गलती है, एक तरफ साढ़े सात लिख दिया है, दूसरी तरफ सात लिख दिया है, साढ़े आठ का ऑप्शन ही नहीं है। ठीक है ना, तो उस केस में आंसर जो है वो बी हो गया। सिंपल सरल सुंदर सी बात है ये। आगे बढ़ेंगे, और ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि डेढ़ घंटे आगे है समय, तो ये सब बातें हमें थोड़ी थोड़ी पता होनी चाहिए। इनडायरेक्टली पूछेगा तो हमें लगेगा पता नहीं कहां से आ गया क्वेश्चन, है ना। और बढ़ते हैं आगे। हम्म।
चलिए बहुत बढ़िया। हम्म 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 हम्म। चलिए चलिए, बहुत ही अच्छी खुशी की बात है कि आप जवाब दे पा रहे हैं। पोल में जवाब देना है, कमेंट्स को अवॉइड करके, क्योंकि अगर आप लाइव देख पा रहे हैं तो उससे आपको पता लगेगा कितने परसेंट लोग आप जैसे सही उत्तर दे रहे हैं। फिफ्टी फोर परसेंट लोग कह रहे हैं ए ऑप्शन। क्वेश्चन क्या है? Which of the following is the least used type of cooking oil, यानी भारत में भोजन बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार के तेल का उपयोग सबसे कम होता है? सबसे कम, तो सबसे कम मस्टर्ड ऑयल, भरपूर सरसों के तेल का प्रयोग होता है हमारे देश में। नारियल का भी प्रयोग होता है बहुत अलग-अलग जगह पे अगर हम देखते हैं, और ग्राउंडनट ऑयल, मूंगफली का तेल। पाम ऑयल सबसे कम इन तीन, इन चारों ऑप्शंस में से यूज होता है। पाम मतलब ताड़ का तेल, खाने के लिए कम यूज करते हैं और बहुत सारे प्रोडक्ट्स में ये यूज होता है। लोग पता नहीं कहाँ कहाँ शैम्पू से लेकर और बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स वगैरह में भी यूज कर लेते हैं। तो पाम ऑयल बेसिकली कम यूज होता है अगर हम बाकी ऑयल्स का कंपैरिजन करें इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में कुकिंग के मामले में। तो ए ऑप्शन, ये एकदम फैक्चुअल सा क्वेश्चन है, इसमें मैं और आप कुछ कर नहीं सकते। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा। A principal asked an EVS teacher to select indoor plants for her office. यानी एक प्रिंसिपल ने, आप स्कूल में गए, आपका सिलेक्शन हो गया, केंद्रीय विद्यालय में मान लेते हैं, या जहां पर भी इस साल अभी KVS की वैकेंसी आई हुई है तो KVS ही मानेंगे, तो आपका सिलेक्शन हो गया और आपके प्रिंसिपल ने कहा कि एक काम करिए, आप ईवीएस टीचर हैं, इंडोर प्लांट सेलेक्ट करके लाइए कि आपको थोड़ा बहुत तो, थोड़ा बहुत तो पर्यावरण के बारे में पता ही होगा, और इंडोर प्लांट सेलेक्ट करके लाइए जिनको हम बिना सनलाइट के भी या कम सनलाइट भी अगर विंडो से आ रही है तो वो सर्वाइव कर जाएं। होते हैं ना, कुछ इंडोर प्लांट्स होते हैं, कुछ आउटडोर प्लांट्स होते हैं जिनको सनलाइट की जरूरत ज्यादा होती है, उनको बाहर रखा जाता है, जो कम सनलाइट में भी गुजारा कर लेते हैं, हफ्ते में एक आध दिन दिखा दो तो उनको हम इंडोर कह रहे हैं। तो आप एज अ ईवीएस टीचर अपने ऑफिस के अंदर रखने के लिए पौधे चुनने गए हैं, तो कौन सा समूह आप चुनेंगी, कौन सा ग्रुप ऑफ प्लांट्स आप चूज करेंगी इन चार ऑप्शंस के कॉम्बिनेशन में से? एलोवेरा, पेट्यूनिया या मनी प्लांट, फिर aloe vera, money plant, croton, या फिर मनी प्लांट, पेट्यूनिया और मिंट। मिंट आपका वही पुदीना, तो पुदीना कैसे सर्वाइव करेगा घर के अंदर, है ना। और बात रही किसकी, ये पिट्यूनिया की, तो ये एक ऐसा पौधा है, अगर नहीं भी पता है तो हम इस बारे में अब जान सकते हैं, जिसको सनलाइट की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, लगभग छह घंटे तो चाहिए ही दिन में। तो उस केस में ये तो जहां जहां है इसको हम हटाएंगे ही। मनी प्लांट हमने देखा है बेचारा कहीं भी काम चला लेता है, अपना जीवन चल जाता है। एलोवेरा हुआ या क्रोटॉन का तो बारे में हमने एनसीईआरटी में पढ़ा भी है, तो कम पानी या कम सनलाइट में भी जीवन चल जाएगा, थोड़ा बहुत दिखा दो कभी कभी काम बन जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी इस बात को समझने में अगर हो रही है, एलोवेरा, मनी प्लांट, croton. ठीक, आगे बढ़ेंगे।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा एक बार, ये क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है इन विलेजेस, यानी गांव की जब हम बात कर रहे हैं, it is common to observe how women at home remove the husk from the grain, this method is known as. ये क्वेश्चन पहले ऑफलाइन आपके जब पेपर होते थे तब भी पूछा गया है, दो बार कम से कम, इस बार भी पूछा गया है। यानी गांवों में हम यह साधारण रूप से देख सकते हैं कि जो महिलाएं हैं वो अनाज से भूसे को कैसे अलग करती हैं, ऐसे फटक करके, ठीक है ना। अगर किसी ने देखा है, कोई गांव के दर्शन किसी ने किए हैं, जो कि करने ही चाहिए अगर आप भारत में रहते हैं तो, तो आपको ये बात थोड़ी बहुत आइडिया लग रही होगी कि इसको विनोइंग कहते हैं। ये सिंपल आंसर है इसका, निष्पादन या फटकना कहते हैं। झाड़ के ऐसे अलग करते हैं जब आप किससे, जो अनाज है और उसको भूसे से अलग कर रहे हैं। याद रखिएगा, अनाज है जिसको भूसे से अलग कर रहे हैं, ये विनोइंग है। हैंड पिकिंग तो हो गया, आप जैसे चावल में से गंदगी निकाल रहे हैं वो हैंड पिकिंग है एक तरह से, कि आप हाथ से चुन रहे हैं, ठीक है। छानना अगेन, छान थोड़ी रहे हैं यहाँ पे आप, आप फटक के निकाल रहे हैं। छान, छानने में आप छन्नी का प्रयोग करते हैं। थ्रेशिंग हो गया, वो जो आप जब आप फसल काट के लाए हैं, गेहूं मान लीजिए काट के लाए हैं, चावल काट के लाए हैं, उसको झाड़ झाड़ के ऐसे किसी चीज पर, तब आप थ्रेशिंग मतलब उस ग्रेन को साइड कर रहे हैं एक तरह से। बाद में उस ग्रेन में से हस्क को अलग निकाला जाएगा। जब आप उन रूट से निकाल रहे हैं जिन चीजों को, जब हम थ्रेशिंग का प्रयोग कर रहे हैं। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे विनोइंग की, तो ये आप देख पा रहे हैं एक अंकल हैं <clears throat> और जेंडर पैरिटी का यूज करते हुए हमने पहले अंकल को दिखाया है कि ये एक मेल है और क्या कर रहे हैं, भूसा अलग कर रहे हैं जो बीज है उससे थ्रेशिंग के माध्यम से, ठीक। और यहाँ पे एक आंटी भी मिलेंगी आपको आगे, यहाँ पे आंटी हैं जो विनोइंग का प्रयोग कर रही हैं, किस चीज के लिए, भूसे को दाने से अलग करने के लिए। आप देख रहे हैं यहाँ दाने पड़े हुए हैं, एक तरफ भूसा होगा और जो भी इसमें से हस्क निकल जाएगा। और उससे पहले जो इससे पहले की प्रक्रिया है वो थ्रेशिंग है, कि जब आप काट के लाए फसल को फिर उसको मार मार के ये बीज अलग कर रहे हैं आप, फिर इसमें से भी भू, भूसा अलग करेंगे तो ये विनोइंग हो जाएगा। तो ये सिंपल विनोइंग हो गया। इस पे क्वेश्चन आ जाता है कई बार, इसलिए हम थोड़ा सा इस पे ज्यादा जोर देंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा एक बार। The relationship between organisms where one organism benefits from the association while the other is harmed. Line ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार घुमा करके पूछा गया है सीटेट में, इसके आसपास वाला क्वेश्चन, एग्जैक्ट ये नहीं है वो क्वेश्चन। तो जीवों में संबंध जबकि एक जीव को साहचर्य से लाभ होता है और दूसरे को हानि होती है, यानी दो ऑर्गेनिज्म है एक दूसरे के साथ रह रहे हैं, बट एक को लाभ है और एक को हानि है, तो एक के लिए ये चीज पॉजिटिव हो गई, एक के लिए नेगेटिव हो गई, यानी एक तो होस्ट है और एक है जो उस पर फीड कर रहा होगा। ऐसा एक क्वेश्चन आता है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का, बगुला और भैंस के ऊपर, है ना, कि वो बगुला क्या है, उन दोनों का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, दोनों के लिए अच्छा है। बगुला जो है, जो भी पैरासाइट्स वगैरह होते हैं उनको खा जाता है भैंस के ऊपर से स्किन में से, और उसका भी पेट भर जाएगा और भैंस को भी आराम मिल जाएगा, या जो भी बफेलो है या जो भी एक इस तरह का एनिमल है, तो वो सिम्बायोटिक मतलब अच्छे हैं। तो ये सिम्बायोटिक आंख बंद करके नहीं लगा देना यहाँ।
ये है क्योंकि यहाँ बात हो रही है एक ऑर्गेनिज्म को तो बेनिफिट मिल रहा है और दूसरे को हार्म हो रहा है। जैसे हमें अगर मच्छर काटे तो मच्छर के लिए तो बेनिफिट है भैया, खून पी के मोटा हो जाएगा एकदम ताजा ताजा मच्छर, आपने देखा होगा कभी, और गलती से अगर आप उसको मार दें तो वो दिखाता है कि आपका B positive group, blood group उसके अंदर भरा हुआ है, है ना। तो ये वो वाला रिलेशनशिप है, इसको पैरासाइटिसिज्म कहेंगे, पैरासाइटिसिज्म कहेंगे, यानी परजीविता है ये कि सामने वाले को हार्म हो रहा है लेकिन आपके मजे आ रहे हैं। ऐसे लोग भी होते हैं, इंसान भी होते हैं पैरासाइट्स जैसे, है ना, वो दूसरों का खून पी के खुश होते हैं, उनका जीवन दूसरों के खून से चलता है। तो म्यूचुअलिज्म, इसमें दोनों एक दूसरे का बेनिफिट कर रहे हैं या दोनों एक दूसरे के लिए जीवित रख पा रहे हैं एक दूसरे को। कंपटीशन तो फिर आपको पता ही है। पैरासाइटिज्म यानी परजीविता, डी ऑप्शन अगर आप यहां देखेंगे तो ये हम देख पा रहे हैं मच्छर है। ये पैरासाइटिज्म यानी परजीविता का जो रिश्ता है, यानी parasitism is the relationship between two organisms, यानी दो जीव, जीवों के बीच का रिश्ता, वेयर इन वन ऑर्गेनिज्म, जो एक जीव है जहां पर वो क्या है, पैरासाइट है, खून चूसने वाला है, thrives at the cost of the other the host. Host क्या है यहां, मान लीजिए ह्यूमन हैंड है, तो ह्यूमन क्या बन गया इस मच्छर के लिए, होस्ट हो गया कि भैया आओ, होस्ट नहीं होते घर में बुला रहे हो आप किसी को खाने पर, आप होस्ट कर रहे हो उस टाइम पे, तो आपने अपने घर में बुलाया कि लो बेटा खून पियो, है ना, वेम्पायर के जैसे, और मच्छर क्या है यहाँ, पैरासाइट बन गया। तो ये पैरासाइटिसिज्म है, परजीवी है। ऐसे बहुत सारी चीजें हो सकती हैं अलग अलग, है ना, ये सिर्फ एक उदाहरण है ह्यूमन वाला, करेंगे इंग्लिश PEDAGOGY भी, don't worry यार। चलिए आगे बढ़ते हैं, don't worry. आगे एक और चीज है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप की। तो ये पैरासाइटिसिज्म म्यूचुअल हो गया, दोनों का फायदा हो रहा हो। और अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर, तो ये बगुला है और ये बफेलो है, इन दोनों का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, ये भी याद रखना है। इस पे दो बार क्वेश्चन आ चुका है, इस बार इसके आसपास का क्वेश्चन दे दिया, तो बाकी के ऑप्शंस भी हमें पढ़ने हैं। जब हम एक क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो वही जो सही है उसी पे नहीं, बाकी ऑप्शंस के बारे में भी हमें थोड़ा-थोड़ा पता होना चाहिए। कोई कह रहा है जैसे कि हमारे पड़ोसी होते हैं, हमारा खून पी के खुद खुश रहते हैं, और आप भी वैसे ही उनकी नजरों में होंगे, है ना। यही तो मजेदार है, ह्यूमन नेचर देख रहे हो, जो हर इंसान को लगता है उससे बेहतर कोई और नहीं है दुनिया में, है। चलो खैर ये तो मैं मजाक कर रही हूँ, बिल्कुल सही बात है। क्वेश्चन नंबर 6, एंडेमिक स्पीसीज यानी विशेष क्षेत्रीय प्रजातियां। अब जिसने हिंदी में पढ़ा है इस क्वेश्चन को तो ये अपने आप बता रहा है जवाब क्या है। विशेष क्षेत्रीय प्रजातियों का मतलब हो गया जो किसी विशेष क्षेत्र में रहती हो, सिंपल बात, नो बकवास, है ना। तो एंडेमिक स्पीसीज क्या है, रेयर हैं ये, वो तो भाई रेयर तो फिर एंडेंजर्ड हो जाती है ना, जो वैसे भी दुर्लभ है भाई, खत्म होती जा रही है, या रेयर मतलब कम पाई जाती हैं, इस तरह से कह सकते हैं। जरूरी नहीं खत्म ही हो रही हो, वो एंडेंजर्ड कहलाएंगी जो खत्म होने की कगार पे हो। इंपोर्टेड स्पीसीज कहीं और से आयात करके ले आए, अभी वो टाइगर वाइगर आए थे ना कहीं से, और, uh, species found in particular area, ये बात एकदम सही है, वो प्रजातियां जो किसी एक पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती हैं, जैसे कंगारू एक टाइम पे ऑस्ट्रेलिया में ही मिलते थे, या अभी भी ऐसा ही होगा।
तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक पर्टिकुलर क्षेत्र में पाई जाती है। जैसे एक चीज है नील गाय, है ना, वो कहाँ पाई जाएगी? कुछ क्षेत्रों में पाई जाएगी, यूपी के या कहीं स्पेसिफिक रीजन्स में। तो जो विशेष क्षेत्र में पाई जाती हैं जो प्रजातियां हर जगह नहीं मिलती, उनको हम क्या कह रहे हैं? एंडेमिक कह, कह रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, D option is the right answer. Endangered जो स्पीसीज हैं वो वो हैं जो भाई खत्म होने के कंगार पे हैं, कगार पे हैं या अभी गायब ही हो चुके हैं कुछ। तो देखिएगा, अगर हम बात करते हैं डायनासोर के जैसे, देखिए वो तो लुप्त ही हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, विलुप्त। क्वेश्चन नंबर सेवन है, which of the following is और आर कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ डिफॉरेस्टेशन। इस तरह का क्वेश्चन भी पहले पूछा जा चुका है, यानी वनोन्मूलन या वनों को काटने से नुकसान क्या क्या है या कॉन्सिक्वेंस क्या होंगे, प्रभाव क्या पड़ेगा यदि आप जंगलों को काटते रहेंगे, फॉरेस्ट को काटते रहेंगे तो बताइएगा। कुक विद जन्नत, उनको मेल कीजिए, मेल दिया हुआ है CTET वालों ने, अगर ऐसा हुआ है इमेज डिस्क्रिपेंसी या कुछ इस तरह का इशू है उनको ईमेल कीजिए। ईमेल मैंने बताया था जब CTET का नोटिफिकेशन आया था उस टाइम पे, या ऑफिस विजिट कीजिए, बिल्कुल जाइए अगर इस तरह का कोई इशू है आपके फोटो का या कुछ भी, है ना। कोई कह रहा है बिहार में बहुत है। <laughs> देखिएगा KVS पीआरटी लगभग बाइलिंगुअल मिलेगा, बट इसका मतलब ये नहीं है कि एक एक शब्द, एक सेम शब्द को चार चार बार हिंदी और इंग्लिश दोनों में बताया जाएगा। मतलब बाइलिंगुअल मतलब वो भाषा जो जनरली हम समझ पा रहे हैं, हिंदी और इंग्लिश मिक्स करके। देखिएगा अगर हम बात करें, ये कहाँ से आवाजें आ रही हैं भाई, पटाखे फूट रहे हैं बोर्ड से, ये शाम से चला हुआ है ना क्लास की वजह से। निम्नलिखित में से कौन सा वनोन्मूलन के परिणाम है, यानी अगर हम फॉरेस्ट कट करते रहेंगे, पेड़ों को काटते रहेंगे तो उसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा। पहला ऑप्शन है इंक्रीज ऑफ एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर, यानी वायुमंडलीय तापमान में वृद्धि। आप देख लीजिए अगर आप गांव जाते हैं तो आपको कई डिग्री टेम्परेचर कई बार कम मिल जाता है, जहां आसपास पेड़ होते हैं जिन इलाकों में, वहां पर क्या है टेम्परेचर हल्का सा कम होगा बाहर के रोड से, ये बात हम जानते हैं, तो बिल्कुल सही बात है। अगर पेड़ नहीं है तो क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा। Increase in level of CO2, हमें पता है भाई पेड़ जो है वो ऑक्सीजन छोड़ते हैं एनवायरमेंट में और कार्बन डाइऑक्साइड का सेवन करते हैं और हमारे लिए ऑक्सीजन देते हैं। तो जब अगर पेड़ नहीं है तो CO2 का, CO2 का लेवल बढ़ता जाएगा, ये बात भी सही है। Increase of ground water level, भाई पेड़ के कटने से ग्राउंड वाटर कैसे बढ़ जाएगा, ये तो सेंसलेस बात हो गई है ना, ग्राउंड वाटर तो कम होगा, तो ये भी गड़बड़ है। Increases chances of natural calamities such as flood and drought, यानी प्राकृतिक आपदाओं की जो चांसेस हैं वो बढ़ जाएंगे, बाढ़ और सूखा आएगा। भाई नेचर है, नेचर में पेड़ भी उतना ही हिस्सा है जितना आप, बल्कि आपसे ज्यादा जरूरी। तो ए, बी और डी ये सही है, ये कॉन्सिक्वेंस सच में होंगे। सी जो है वो कॉन्सिक्वेंस नहीं है, ग्राउंड वाटर बढ़ नहीं सकता, कम होगा। तो ए बी डी हम देख रहे हैं, A B D, A B D Villiers नहीं है, ये simple A B D option है, ठीक। तो C option is the right answer. Clear है ये बात? आप तो पोल तीन दिन पहले हटा देते हो भाई साहब, हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 देखिएगा। और फिर भी टाइप करने में 4 साल लगा देते हो, क्या करते रहते हो लैपटॉप में, है बता दीजिए। नहीं बताएंगे। शौर्य सिंह के एग्जाम्स खत्म हो गए। मैम एप्लीकेशन में लास्ट में डिवाइस टोकन मांग रहा है, वो क्या होता है? एक बार कॉल करके पता कर लो, नहीं तो मैं बोल दूंगी सोनल मुझे मेल छोड़ देना। ऐसा कुछ होगा कि मतलब आपने कहीं दूसरे डिवाइस से तो लॉगिन नहीं कर लिया है, तो उसमें फिर दिक्कत आ जाती है। कोई कह रहा है you are a mnemonic, mnemonic queen. अरे बस याद रहनी चाहिए आपको चीजें। और निमोनिक में वो नहीं होता ना, क्या कहेंगे उसको, थोड़ा सा भाषा की मर्यादा भी बनी रहती है, छिछलापन नहीं होता कि आप एकदम गलत गलत उदाहरण देखिए। देखिएगा अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 8 की, तो ये कहता है which of the following statements are true regarding cold and hot deserts. अगर हम बात करें तो कौन सी बातें या कौन से कथन सही होंगे ठंडे और गर्म रेगिस्तान को समझने के लिए। तो अब एनसीईआरटी में ठंडे और गर्म रेगिस्तान की बात हुई है कि राजस्थान क्या है, गर्म है। अगर हम लद्दाख की बात कर रहे हैं तो वो कोल्ड डेजर्ट है, वहां ठंडा रेगिस्तान है अगर हम देखें तो। पहला ऑप्शन है hot deserts have high temperature while cold deserts have low temperature. यानी जो गर्म रेगिस्तान होते हैं वहां पे तापमान अधिक होगा और ठंडे में कम होगा। ये तो बिल्कुल एकदम नॉर्मल आसान सी बात है भाई। कोल्ड तभी तो कह रहे हैं जब टेम्परेचर कम है, और अगर हॉट है तो टेम्परेचर हाई होगा। यहाँ टेम्परेचर कम होगा, लद्दाख में टेम्परेचर कम है, राजस्थान में टेम्परेचर हाई है, सिंपल बात। बी ऑप्शन है hot deserts are battered by sun and are sandy, cold deserts have ice and snow covered ground. यानी गर्म रेगिस्तान पर सूर्य और रेत की अधिकता होती है, जबकि ठंडे रेगिस्तान में बर्फ और हिम से घिरी हुई रहती है जो धरती है, वो ग्राउंड जो है पूरा, जो भी वहां आसपास की चीजें हैं वो बर्फ से ढकी हुई होंगी। बिल्कुल फैक्ट है। हॉट डेजर्ट्स आर रेड और orange while cold deserts are grey. ये भी हम देख सकते हैं लद्दाख में क्या है, वो ग्रेश शेड है वहां पे, ठीक कह सकते हैं। और रेगिस्तान बोल रहा हूँ, राजस्थान, राजस्थान में क्या होगा, वहां लाल रंग की रेत या ऑरेंज कलर की रेत आपको नजर आएगी, बात तो सही है। डी ऑप्शन है hot and cold deserts experience a significant sensational effect. यहां पर गर्म और ठंडे रेगिस्तान में ऋतु के आता ऋतु के उतार चढ़ाव के महत्वपूर्ण प्रभाव की अनुभूति की जा सकती है। बहुत ज्यादा चेंज नहीं होता, जो आपका ऋतुएं हैं बहुत ज्यादा नहीं बदलती। जैसे आप नॉर्मल एरिया में रह रहे हैं तो अभी बसंत ऋतु चल रही है, है ना, बारिश का मौसम मौसम है, कभी कभी ठंड है, कभी एक बहुत ही अलग अलग यहाँ पे ऋतुएं ज्यादा हैं। वहां कभी थोड़ी बहुत बारिश हुई तो हुई, नहीं तो लगभग एक जैसी स्थिति रहती है। ऋतुएं बहुत ज्यादा नहीं बदलती, हम हार्श हो जाता है वेदर, ठीक है ना।
Ma'am previous year online paper लगा लो, निकल जाएगा, बिल्कुल निकल जाएगा फनी क्लिप। और साथ में देख लो ये नोट्स जो मिल रहे हैं आपको वो पढ़ लो, और जो मैराथन चल रहे हैं वो पढ़ लो, मोर देन सफिशिएंट हो जाएगा। तो आंसर क्या है यहाँ? डी गलत है, बहुत ज्यादा ऋतुएं नहीं देखने को मिलती, वेरिएशन नहीं है। A B C, B option is the right answer. कितने लोग सही दे रहे हैं? 42% लोग। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सरकार अब सो गए आप, कुछ और करने में लग गए हैं, तुम इधर मुंह करके बैठा करो ताकि दिखे तुम कर क्या रहे हो, है ना। सो जाते हो, स्लो साबुन हो गए हो। क्वेश्चन नंबर 9 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 9, ध्यान वहीं रखो ना जो काम कर रहे हो। National parks are important for preservation of wild life, which national park is the oldest in India? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। वन्य जीवन के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय उपवन या पार्क बनाए गए कि वहां पे जो भी फ्लोरा एंड फौना है वो भाई ठीक से रहें। और अगर हम देख रहे हैं यहाँ पे नेशनल पार्क्स इंपॉर्टेंट हैं प्रिजर्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ के लिए, स्पेशली वाइल्ड लाइफ। अगर यहाँ पे फ्लोरा को साइड भी कर दें तो हम कह रहे हैं कि वाइल्ड लाइफ के कंजर्वेशन के लिए कि इनको ना तो शिकार किया जाएगा इस एरिया में, ना इस तरह की चीजें होंगी, तो कौन सा नेशनल पार्क जो है वो ओल्डेस्ट है इंडिया में, ये पूछा है हमसे। अब इसमें जवाब जो है वो अलग-अलग तरह के हैं और लाइक शेयर करना आप लोग भूल जाते हैं, बट वो कर दीजिए अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो। देखिए काजीरंगा सबसे पुराना है, लेकिन ये फॉरेस्ट रिजर्व की तरह इसको लिया गया था 1905 में, नेशनल पार्क नहीं बनाया गया था। नेशनल पार्क 1974 में बनाए, तो इसलिए काजीरंगा इसका सही उत्तर नहीं हो सकता। Jim Corbett national park is the right answer, 1936। ये है कहाँ? उत्तराखंड। ठीक है जी, गए हैं आप कभी शौर्य सिंह? नहीं, चलेंगे अभी CTET देखे घूमेंगे, ठीक है, मतलब देखे क्या देंगे तो ये लोग, बट मतलब खत्म हो जाएगा CTET तब, बट कहाँ से यार, KVS भी आ चुका है अब तो। इमाम क्या कह रहे हैं? इमाम कह रहे हैं good evening ma'am, practice set submit के बाद ऑल सेक्शंस का आंसर सेव नहीं होता है, ऐसा कैसे हो जाएगा मैम? है किसकी बात कर रहे हो, कौन सी जगह पे कर रहे हो ये काम? ठीक है, तो आंसर क्या हुआ इसका? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो आपके सिस्टम में कुछ गड़बड़ है अगर ऐसा है तो, है ना, क्योंकि अगर आपने सबमिट किया है प्रॉपर हर एक सेक्शन तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 10 देखिएगा, बड़ा क्वेश्चन है थोड़ा सा, correct sequence of seed germination. अब देखो ये नॉर्मल टॉपिक को थोड़ा सा मुश्किल बना के पूछ लिया कि जो बीज हैं उनके अंकुरण के सही क्रम को पहचानना है, यानी बीज बोए जाते हैं वो कैसे वर्क करते हैं, क्या स्टेप्स रहते हैं, उसको आपको सही क्रम में पहचानना है। बताइएगा फटाफट से, इतने में आप लोगों के आज कमेंट्स पढ़ूंगी भरपूर, क्योंकि कई दिनों से मैराथन चल रही है, ज्यादा कमेंट्स मैं पढ़ नहीं पाती हूँ। हम्म, हेलो मैम नमस्ते, राहुल सैदपुर, बहुत बड़े राहुल, आप ऑफलाइन क्लास में आए थे, याद है मुझे।
मेरा नाम भी लिया करो आप, रीटा चौहान कह रहे हैं, बहुत बढ़िया जी। चलिए देखिए 40% लोग क्या कह रहे हैं, बी ऑप्शन। देखते हैं अभी समझते हैं। अगर हम बात करते हैं पहले ऑप्शन की तो ये कहता है आफ्टर द लीव्स अपीयर, यानी after the leaves appear then the young plants can make their own food. ये सबसे पहले पत्तियां ही आ गई, सीधा बीज बोया नहीं है, पत्तियां आ गई हैं। देख रहे हैं कितना तेजी से चल रहे हैं। तो ए ऑप्शन तो फर्स्ट नहीं हो सकता, जहां पे भी ए ऑप्शन फर्स्ट है उसको हटा सकते हैं हम। तो ये ए और बी ऑप्शन हट गए यहाँ से, बाकी के दो बचे, ऐसे एलिमिनेट करेंगे भाई। Seed absorbs water through a hole, this softness, this softens the seed, uh, this softens the seed coat and it ruptures. मतलब बीज एक छेद से पानी को सोखता है और यह बीजावरण को नरम कर देता है और यह फूट जाता है। चलो ठीक है। सी ऑप्शन है a soft shoot emerges from the seed and grows upward, यानी अंकुरण हो गया और अब वो आ, बाहर निकलना शुरू हो जाएगा बीज। तो इससे पहले बीज तो लाओ कहीं। During this stage the baby plant lives on the food stored in the seed. A small root emerges from the seed which grows downwards. क्या कहना चाहेंगे, आपके क्या विचार हैं, ये पूछा है। तो सबसे पहले जहां सीड की बात हो रही है वो है आपका बी ऑप्शन। बीज एक छेद से पानी को, यानी पहले वो पानी को सोखेगा, बीज को पानी मिलेगा और वो नरम हो जाएगा और उसके बाद वो अंकुरित होकर के फूटेगा। बात तो ठीक है। तो पहला ऑप्शन बी ही होना चाहिए। ई तो नहीं हो सकता ना कि पहले स्मॉल रूट, बीज से एक छोटी जड़ निकलती है, नीचे की ओर बढ़ती है, तो ये तो आगे की प्रोसेस हो गई, ये सेकंड स्टेप होना चाहिए। फिर डी आएगा आपका, during this stage the baby plant, अब बेबी प्लांट बाहर आएगा और फिर जाकर के आपका ये सॉफ्ट शूट फाइनली बीज जो है वो प्लांट हो गए। तो C option is the right answer. अगर आप कॉमन सेंस से भी देखेंगे तो ई पहले नहीं आ सकता, पहले तो नॉर्मल एक जो सीड है वो ऑब्जर्व एब्जॉर्ब करके वाटर को और तब उसको लगाया जा रहा है ताकि आगे की प्रक्रिया चल सके। तो सी ऑप्शन ही एकमात्र सही उत्तर है यहाँ। अगर हम एलिमिनेशन मेथड का भी प्रयोग करें, बहुत ज्यादा हम ना भी रट्टे लगाए हों हमने, तब भी हम ये चीज कॉमन सेंस से सॉल्व कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 11 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 11 देखिएगा और बताइएगा ये कौन है इतने रंग बिरंगे चीजें। मेरा नाम कभी नहीं लेती आप, सबरीन जेबा। इतने क्रिएटिव हो ना आप लोग, पढ़ भी लिया करो थोड़ा। इतनी पोल, इतनी जल्दी पोल क्यों हटा हटा दे रहे हो भैया, बताओ जरा। हैं बक्सर वाला कैसी हो मैम, आज मेरी गर्लफ्रेंड की शादी हो रही है, तो तो सिर्फ पढ़ाई करो, क्या फर्क पड़ रहा है आपको, कौन सा खाना खाने जाना है, बुलाया तो होगा नहीं, तो अपना खाना घर में खाओ और पढ़ाई करो शांति से, क्या हो गया है। ऐसा कौन सी टेक्नोलॉजी है जो दुनिया से अलग, पहली बार दुनिया में एक चीज हो रही है। देखिएगा, choose the correct journey of bajra seed from the field to plate, यानी बाजरे के बीज की खेत से प्लेट तक की सही यात्रा को चुनिए। मतलब बाजरे का बीज है उससे आपकी प्लेट तक जब वो रोटी की फॉर्म में आएगा तो क्या स्टेप्स रहे होंगे। दिव्यांजलि क्या पूछे, hello ma'am, attempting CTET for first time in I am a mother of 3 year old kid, please guide, please guide last time revision Specially facing problem in Hindi pedagogy. Divyanjali, मैंने एक 25 दिन की स्ट्रेटजी बनाई थी, एक बार उसको देख लो। और सिर्फ मैराथन सेशंस प्रीवियस ईयर, जहां प्रीवियस ईयर में अटक रहे हो, मान लो हिंदी में ही कौन से टॉपिक्स में दिक्कत आ रही है, समझ के पढ़ने में दिक्कत आ रही है, तो उनको और अच्छे से चार चार बार रिवाइज करके ढंग से समझो पहले कि कहना क्या चाह रहा है क्वेश्चन, और प्रैक्टिस करनी है। मैराथन से नोट्स आपके पास हैं, उतनी चीजें इनफ हो जाएंगी, दिक्कत आपको नहीं आएगी, पेपर निकल जाएगा। बेशक आपको घबराहट हो रही हो, लेकिन अगर आप पढ़ते रहेंगे इस घबराहट के दौरान भी तो नुकसान नहीं होगा, उससे निकल जाएगा पेपर, पता भी नहीं लगेगा आपको। सी ऑप्शन 81% लोग कह रहे हैं। मतलब फसल काटना, चलो हार्वेस्टिंग तो कॉमन है सभी जगह, तो ये तो फर्स्ट ऑप्शन हो ही गया। फसल काटना, उसके बाद आप कह रहे हैं थ्रेशिंग यानी फटकना, जो हम शुरुआत में बात कर रहे थे कि कट गई फसल, फिर उसके बाद उसको ऐसे झाड़ झाड़ के थ्रेशिंग हो जाएगी, ठीक है बात। फिर विनोइंग होगी, बिल्कुल यही बात हम कर रहे थे कि थ्रेशिंग के बाद विनोइंग आएगी, थ्रेशिंग के बाद विनोइंग नहीं है ना कहीं, हार्वेस्टिंग है, थ्रेशिंग है, नीडिंग आ गई, सीधा आटा गूंथने लग जाओगे, मतलब अभी ना थ्रेशिंग की जरूरत पड़ी ना किसी और चीज की। इसके बाद विनोइंग आना था, विनोइंग बाद में होगी, पहले आटा गुथ जाएगा, ये तो कैसी बात हो गई। हार्वेस्टिंग विनोइंग ठीक है, ग्राइंडिंग सीधा पीसना शुरू कर दिया, मतलब ना थ्रेशिंग हुई, threshing, winnowing, grinding, kneading, rolling, roasting, यानी पहले फसल काटी गई, फिर थ्रेशिंग हुई, उसको मार मार के पीट पीट के क्या कर दिया गया, बीज को अलग कर दिया गया, और जो उसकी फसल थी, जो पीछे का भाग था, उसको अलग कर दिया गया, रूट्स को। अगर हम कह रहे हैं तो थ्रेशिंग हो गई, फिर फटक फटक करके क्या हुआ, बीज अलग और भूसा अलग, जो थोड़ा बहुत भूसा बचा हुआ था, जो बीज के अंदर, बीज के बाहर वाला कपड़ था, उसको हटा दिया। पीसेंगे फिर आप इसको, ठीक है, या चक्की पर दे करके आएंगे, फिर आटा गूंथा जाएगा जब वापस आ जाएगा तो, फिर रोटी बेली जाएगी, फिर रोटी सेकी जाएगी, ठीक है। अब ये स्टेप कभी नहीं भूलने हैं। C option is the right answer, ठीक है, तो C option is the right answer. ये इन्होंने उल्टा कर रखा है कि पहले रोलिंग कर लो, विनोइंग बाद में करो, पहले रोटी सेक लो, ऐसे थोड़ी होता है। अब ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है, ऑफलाइन पेपर्स में भी आता था कि red data book keeps record of, यानी लाल आंकड़ों की पुस्तक। अब हिंदी में तो इन्होंने इतना खतरनाक ट्रांसलेशन किया है कि चक्कर आ जाए इंसान को, है। देखिएगा, मैथ्स की क्लास लगवा दो उधर सर से प्लीज, लगवा देंगे। ईवीएस के नोट्स दे दो ना यार, ये इतने बड़े बड़े सेशन लेकर के मेरी थोड़ी सी तबीयत ढीली हो गई है, तो मैं आज रात को बैठ करके कोशिश करूंगी कि ईवीएस का फाइनल कर दें आपके लिए। अगर हम बात करते हैं और ईवीएस तो चलो बाइलिंगुअल मिलेगा, Maths PEDAGOGY आपको सिर्फ इंग्लिश में मिल पाएगी इस बार, अगली बार करेंगे उसका जुगाड़। Red data book keeps, red data book क्या करती है, एंडेंजर्ड स्पीसीज जो हैं उनको कवर करती है। एंडेंजर्ड प्लांट्स एंड एनिमल्स इसमें आते हैं, यानी लुप्त प्राय पौधे और जानवर जो हैं जो लुप्त होते जा रहे हैं, रेड का मतलब ये ना भाई, ये रेड लाइट वाली बात है कि बिल्कुल मतलब ये बहुत ही टेंशन वाली बात है कि ये चीजें अब लुप्त हो रही हैं, ये एनिमल्स हैं या ये प्लांट्स हैं जो लुप्त होते जा रहे हैं, विलुप्त होते जा रहे हैं। तो रेड डेटा बुक में इसका रिकॉर्ड रखा जाता है। ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, आई थिंक एनसीईआरटी में भी कहीं गिवन है। सिर्फ एनिमल्स के बारे में या उन सब के बारे में बात नहीं हो रही कि जो प्रेजेंट हैं, जो गायब हो रहे हैं उनकी बात हो रही है। ये आपका एनसीईआरटी में गिवन है। नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग कहाँ है, वो जो आपका बछेंद्री पाल वाला चैप्टर है उसमें बात हुई है। कहाँ पर सिचुएटेड है नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग, बताइए फटाफट से। मैम प्लीज ऑल पीडीएफ भेज दो, and ma'am all PDF without answer चाहिए मैम, लास्ट में आंसर या साइड में रखिएगा तब भी चलेगा, प्लीज आंसर पे ही ध्यान जाता है मैम। I understand अमोल, अब आगे से ऐसा कर देंगे, अगली बार से आंसर लास्ट में दे देंगे। हैं पीडीएफ कौन से वाली अभी देनी है, क्वेश्चंस की पेंडिंग है क्या, दे देंगे, काहे घबराते हैं सरकार, कर देंगे। चलिए इसी बात पर समझते हैं क्या कहानी है। हमारे पड़ोसी हमसे नेटफ्लिक्स मांग रहे हैं, बच्चे जरा जरा से बच्चों को नेटफ्लिक्स देखना है। हमने नेटफ्लिक्स लिया ही इसलिए है ताकि हम बांट सकें। Nehru institute of, but class के बीच में नेटफ्लिक्स कैसे दे दें बताओ आप। ए ऑप्शन है 46% लोग। नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग कहाँ स्थित है, उत्तरकाशी में, दार्जिलिंग में, धर्मशाला या ऊटी? बताइए। घूमने का मन किया ये सब जगहें पढ़ के किसी का? नहीं किया ना, करना भी नहीं चाहिए, पेपर है। ये उत्तरकाशी यानी उत्तराखंड में सिचुएटेड है। I think एक बार ये आप चेक भी कर लीजिएगा, 1936 के आसपास ये शायद बना होगा, ईयर एक बार मैं कंफर्म नहीं है, बट ये उत्तरकाशी में है पक्का पक्का, ये लिखा भी हुआ है आपकी बुक में, एनसीईआरटी अगर आप पढ़ेंगे तो। और उत्तराखंड यानी अगर उत्तराखंड लिखा होता तब हम उसके साथ चले जाते, ठीक। A option is the right answer. तो कैसे पहाड़ चढ़ जाएंगे वो यहाँ सिखाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 14 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, मैप से एक क्वेश्चन है जो कि मैप से कई क्वेश्चन आते ही हैं। जवाब दीजिएगा, जवाब फटाफट से जवाब दीजिएगा। अरे सर इतने स्लो साबुन कैसे हो गए हैं, थक जाते हैं क्या? आइसक्रीम खिलाएं आपको? दीदी आपने सीडीपी सारी थियरी करा दी ना? हाँ रूपा, अभी पेडागॉजी वाला पार्ट उसमें रह गया, जैसे एनईपी, जैसे आरटीई, जैसे एनसीएफ, इस तरह की दो तीन चीज, इंक्लूसिव एजुकेशन, सीसीई। तो अभी एक सेशन बड़ा सा कल लगेगा जिसमें हम डिस्कशन करेंगे। थियरीज सारी हो चुकी हैं जो जरूरी हैं। इसके अलावा एक मेमोरी का इस बार हल्का सा क्वेश्चन आ गया था, शॉर्ट टर्म मेमोरी, और एक टाइप्स ऑफ प्ले, ये मैं आपको इन बिटवीन किसी दिन क्वेश्चंस के साथ करा दूंगी। आज बहुत गलत हो रहा है। हाँ सौम्या, ये सेट थोड़ा सा मुश्किल है, इसीलिए हम इस सेट को डिस्कस कर रहे हैं। 22,000 लोग जुड़े हुए हैं हमारे साथ, सिर्फ 12,000 लोगों ने लाइक किया। क्या चाहता है?
है? हमको सब ध्यान रखना होता है, कौन लाइक किए हैं कौन नहीं किए हैं। देखिए, identify which one of the following states have sea on one side, यानी भारत के राज्य हैं मैप पर, अगर आप उनको मानचित्र पर देखते हैं तो किस राज्य की जो सीमा है उसके एक तट पे समुद्र है। एक तट की बात हो रही है। गुजरात, हाँ पता है हमें समुद्र है। महाराष्ट्र, हाँ पता है समुद्र है। गोवा बिल्कुल पता है, आप जाते ही इसलिए, गोवा के प्लान्स आप बनाते ही इसलिए समुद्र मिलेगा। कर्नाटका सोच लो मिल सकता है। केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, अंडमान एंड निकोबार। अरे यार अंडमान एंड निकोबार तो आइलैंड है अपने आप में, वो तो चारों तरफ से भी घिरा हुआ है। फिर यहाँ पे बात हो रही है एक साइड की, ये नहीं है कि पानी के अंदर ही कौन बैठा हुआ है। अंडमान एंड निकोबार चलोगे ब्रो जनवरी में? नहीं जा पाएंगे, कोशिश करेंगे। चलो हमारा अंडमान एंड निकोबार का प्लान जमानों से बन रहा है, पापा बनाया करते थे, अब हम उसको फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, आज तक भी जा ही नहीं पा रहे हैं, जाएंगे बट अगर हम बात करें, हमारी फैमिली ट्रिप अटकी हुई है अंडमान निकोबार की। बी ऑप्शन है गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल एंड उड़ीसा। फटाफट से बताइए। गुजरात यस है, महाराष्ट्र यस है, गोवा यस है, कर्नाटका भी चलेगा, केरला भी चलेगा, तमिलनाडु भी चलेगा, आंध्र प्रदेश भी चलेगा, वेस्ट बंगाल एंड उड़ीसा भी चलेगा। तो क्या यही सही उत्तर माने? चलिए देख लेते हैं। सी ऑप्शन है गुजरात, मध्य प्रदेश, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल एंड उड़ीसा। देखिए मध्य प्रदेश में अगर समुद्र आ गया तो फिर तो क्या ही कहने हैं, तो ये तो हट गया। डी ऑप्शन है गुजरात, मध्य प्रदेश, अगेन मध्य प्रदेश और समुद्र का क्या मतलब है, समुद्र का किसी तट पे नहीं है मध्य प्रदेश, ठीक है। बी ऑप्शन मध्य प्रदेश भी ऐसी, मध्य प्रदेश वाले भी ऐसे ही दुखी हैं जैसे दिल्ली वाले, उनको भी गोवा गुजरात ही जाना पड़ रहा है समुद्र देखने। तो गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कितने राज्य इन्होंने दे दिए? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ और नौ। और इन्हीं नौ को अब हम मैप पर देखेंगे, फटाफट से देखते हैं। अगर आप यहां देखेंगे, अब हटा दो पोल, बैठे क्यों हो ब्रो, क्या हो गया तुम्हारे प्रेजेंस ऑफ माइंड को, है? ज्यादा पढ़ाई कर लियो एग्जाम्स में। देखिए अगर हम यहां बात करें, यही नाइन स्टेट्स हम देख सकते हैं। गुजरात समुद्र है भाई, अरेबियन सी है। महाराष्ट्र, गुजरात, महाराष्ट्र। अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, थर्ड गोवा की, ठीक है, अरेबियन सी है इनके सबके साइड में, क्योंकि वेस्ट में अरेबियन सी होगा वेस्टर्न स्टेट्स में, ईस्टर्न स्टेट्स में आपकी बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी हो जाएगी, सिंपल बात है। नीचे इंडियन ओशियन होगा, ठीक। गोवा हो गया, Karnataka fourth, Tamil Nadu fifth, Kerala sixth, ठीक। इधर सेवंथ पुदुचेरी, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, वेस्ट बंगाल। ठीक है, इसको हटा भी दें तो नौ के नौ ये स्टेट्स हमें मिल जाएंगे। मध्य प्रदेश यहाँ कहीं है जिसको ये कह रहे थे कि भैया एमपी, एमपी के तो आसपास भी पानी देखने को नजर नहीं आ रहा। तो ये मैप हमें मल्टीपल टाइम्स देखते रहना है क्योंकि पेपर में क्वेश्चन आता ही आता है। आगे बढ़ेंगे, समझेंगे क्या कहानी है। देखेंगे एक बार क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़िएगा, थोड़े से बड़े बड़े क्वेश्चंस हैं बट आप जवाब दे पाएंगे, हमें पूरा विश्वास है। भाई इतनी देर पहले तक ऐसे थोड़ी होता है शौर्य, ध्यान ही नहीं बाबू, गलत बात नहीं तो टिपिकल है ना क्वेश्चन। हाँ पूजा, आज के क्वेश्चंस टिपिकल हैं ऑफ कोर्स। मतलब दस घंटे पहले तुमको बता दिए थे कि भाई कमाल करते हो आज। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हार्वेस्ट के बारे में कुछ बात हो रही है, जवाब दीजिए फिर हम आगे बढ़ेंगे। बी ऑप्शन कह रहे हैं फिफ्टी टू परसेंट लोग। चलिए समझेंगे क्या सही है और क्या गलत है। फिफ्टी टू परसेंट लोग कह रहे हैं B option is the right answer over here. चलिए मान लिया हमने बी ऑप्शन। देखते हैं अगर हम बात करें harvest festivals are major occasions of joy and gaiety, मतलब क्या वो फसल कटने का जो पर्व है वो खुशी और उल्लास का पर्व होता है देश भर में हम देखते हैं, और इस पे अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम भी हैं इसके, इवेंट्स होते हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश सेलिब्रेट तिल संक्रांति। आप देखते हैं तिल संक्रांति या मकर संक्रांति भी कह देते हैं हम, सेम होते हैं या नहीं ये आप बताइएगा, बट हाँ संक्रांति मतलब किस खुशी में, फसल के लिए मनाई जा रही है। फिर है बी ऑप्शन, ये कटने की खुशी में, मकर संक्रांति पे तो नहीं कटती खैर। बी ऑप्शन है Jharkhand celebrates Pongal and Tamil Nadu celebrates Nabanna, पता नहीं, सोचिए। फिर आते हैं हम झारखंड में पोंगल कब से मनाने लग गए भाई, ये केरला वाली बात हो जाएगी। गुजरात सेलिब्रेट्स लोहड़ी, अरे कमाल कर दिया है, फिर पंजाब क्या करेगा, ठीक, तो ये भी गड़बड़ हो गया। डी ऑप्शन है Maharashtra celebrates Gudi Padwa, Assam celebrates Bihu, ये हमने बिल्कुल एनसीईआरटी में पढ़ा है, बिहू मनाया जाता है असम में। वेस्ट बंगाल में नबना। अब बात ठीक लग रही है, ए और डी जो है यहाँ कुछ सेंस मेक कर रहे हैं, तो A and D is the right answer. A and D कहीं लिखा है? नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे ए एंड डी है, B option is the right answer, वो तो बी एंड डी हो जाएगा, ठीक है, तो B option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर।
देखिएगा पूछा है कुछ बड़े बड़े से क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, Mister Lokesh was talking about landfills and their effect on environment. यानी लोकेश है, मिस्टर लोकेश टीचर होंगे, भूमि भरण और उसके प्रभाव के विषय में, यानी लैंडफिल्स जो है आसपास आप देखते हैं ना, कूड़े के पूरे पूरे ढेर लगे हुए हैं शहरों में, और इसका क्या इफेक्ट होता है एनवायरमेंट में, उसके बारे में बात कर रहे हैं। He asked students to visit the nearby landfill area and prepare a case study report. This activity is important as it. तो कहा गया है भाई जहां पे भी आपको लग रहा है लैंडफिल्स हैं, कूड़े कचरे के ढेर लगे हुए हैं आसपास, कहीं पे भी आपको ऐसी जगह दिख रही है जहां पे इकट्ठा किया जाता है, तो एक बार देख करके आओ और एनवायरमेंट पे इसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये बताइए। पहला ऑप्शन है helps students discover cause effect relationship, helps students to know the landfill site in an area. अब इतनी कोई मतलब ताजमहल तो है नहीं कि लैंडफिल साइट देखने जाएंगे तो बिना उसके काम नहीं चल पाएगा। फिर आता है आपका C option, helps students to go out of classroom and enjoy. चलो ठीक है। Helps students analyse and think of situations to mitigate the problem, यानी इस समस्या का विश्लेषण करके इसको हल कैसे कर सकते हैं। बात एकदम ठीक है, कुछ हद तक हम कह सकते थे कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप हल्का फुल्का हम कह सकते थे कि यहाँ सही की तरफ जा रहा था, बट क्या ये सही हो सकता है पूरी तरह से? कॉम्बिनेशन ही नहीं दिए हैं। अगर सही होता भी तब भी आपको पता है कि कॉम्बिनेशन नहीं दिए हैं, गलत नहीं कहेंगे पूरी तरह से, बट दो ही ऑप्शन अगर चूज करने हैं तो बेहतर ऑप्शन दो सिर्फ आपका सी और डी है, जो ऑप्शन सी में दिए हुए हैं तो सी सही है। अगर एक ही हम बात करें तो ए सी डी का कोई ऑप्शन यहाँ नहीं है अवेलेबल, तो उस केस में ए पूरी तरह से गलत अगर नहीं भी है, क्योंकि कॉज एंड इफेक्ट डायरेक्टली नहीं सिखाने जा रहे हो, मान लो चर्चा हो भी गई तो ये कॉज एंड इफेक्ट ऐसा नहीं है कि इसके और तरीके नहीं है इसको ठीक करने के, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सी और डी ज्यादा बेहतर है बाकी के दोनों ऑप्शन से, ए और बी से। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 17, इस तरह की एक्टिविटीज में ऑफकोर्स बच्चे को आसपास के एरिया में जाने को मिलेगा तो वो एंजॉय तो करेंगे ही, और ईवीएस में तो जाने को मिलना भी चाहिए बाहर, तो इसलिए वो सही था। गुरमीत क्या कह रही है, मैम थ्री मंथ से तैयारी कर रही हूँ, पीवाईक्यू में 120 से ज़्यादा नहीं आ रहा है, कैसे इंक्रीज करूँ, सब कंफ्यूजिंग हो रहा है ma'am, suggest queen of pedagogy EVS notes. EVS notes जल्दी मिल जाएंगे गुरमीत, एक से दो दिन और समय दीजिए। बात रही आपकी तीन महीने में 120 से ज़्यादा नहीं जा रहा है, क्या चाहते हो डेढ़ सौ ले आओगे हैं? <laughs> देखिएगा, कह रही है मजाक की बात हुई। गुरमीत एनालिसिस आपको, क्योंकि मैं आपके सामने नहीं हूँ तो आप मुझे मिलेंगे अगर ऑफलाइन क्लास में या कोई भी अगर मिल रहा है तो वहां मुझे पता लगेगा किस सेक्शन में कितने आ रहे हैं, कहाँ इंप्रूवमेंट की ज्यादा गुंजाइश है, किस तरह के क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, ये सब देख करके एनालाइज कर पाओगे आप अपने आप को। और किन टॉपिक्स में दिक्कत आ रही है तो उनको अलग से पढ़ो, दो बार और एक्स्ट्रा पढ़ो, प्रैक्टिस की कहीं कोई कमी तो नहीं है, क्वेश्चन पढ़ के समझने में गलती तो नहीं हो रही, बहुत सारे रीजन हो सकते हैं इसके पीछे। और 120 is a good score, paper में ज्यादा ही आएगा।
देखिए सत्रह क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 17 की अगर हम बात करें, students are asked to prepare models related to environmental problems and solutions and participate in a national exhibition. This is a good way to engage students as, यानी विद्यार्थियों को पर्यावरण समस्याओं तथा उनके समाधान संबंधित मॉडल बनाने और राष्ट्रीय प्रदर्शनी में भाग लेने के लिए कहा जाता है। कि भाई एक काम करो, एनवायरमेंट से रिलेटेड मॉडल्स बना करके लाओ और जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं एनवायरमेंट में, मान लीजिए लैंडफिल की एक समस्या है तो उसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, इस तरह की चीजें एक नेशनल एग्जीबिशन, एक नुमाइश, एक प्रदर्शनी लगाई जाएगी, वहां दिखाएंगे। कह रहे ठीक है, क्या होगा इससे, बच्चों का क्या फायदा होगा? गुड वे में एक तो एंगेज हो रहे हैं, तो model making keeps students busy and engaged. तो बिजी और एंगेज्ड के लिए तो डांस कराओ, गाने गवाओ, कुछ भी कर लो, यही कराने की क्या जरूरत थी। तो ये तो बेस्ट ऑप्शन तो नहीं हो सकता। ये बी ऑप्शन है मॉडल मेकिंग। अगर हमको ये मान लो चार ऑप्शंस में से दो चूज करने होते तो फिर भी हम इसको पॉजिटिव कह देते, जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में किया था। लेकिन क्योंकि एक चूज करना है तो जो बेस्ट होगा वही चूज करेंगे, फिर नॉर्मल वाले से काम नहीं चल पाएगा। समझ पा रहे हो नहीं? ईवीएस के नोट्स दे देंगे, साठ में साठ ले आना एग्जाम पिलर आप, एग्जाम फिलिक कह रहे हैं आपसे पढ़ के आ जाएंगे पचास नंबर, KVS में बता दीजिए, साठ में से चालीस में से पूछ रहे हो क्या पचास आ जाएंगे। तीन ईयर से पढ़ रही हूँ, उर्दू में दिक्कत है एक सौ दस। अच्छा तो सब्जेक्ट चेंज करके देख लेते हैं अगर ज़्यादा थी तो दिक्कत। आदर्श क्या कह रहे हैं, ईवीएस एंड मैथ्स का नोट एग्जाम के बाद मिलेगा इन हिंदी। <laughs> नहीं, ईवीएस का तो आदर्श हिंदी में एग्जाम से पहले ही मिल जाएगा, मैथ्स का हिंदी में नहीं मिलेगा, वो अगले एग्जाम में मिलेगा, इंग्लिश में मिल जाएगा, है ना। अब देखो इनको सार्केस्टिक होना है, मजाक भी हमसे ही करेंगे। देखिएगा अगर हम बात करें, एग्जाम आएगा अभी सोलह तारीख से एग्जाम होगा, एक हफ्ता पहले दे देंगे, देखेंगे कितना पढ़ेंगे। सी ऑप्शन 93% लोग। Model making using expensive material, indigenous material use करना, याद रखिएगा जो बेटर ऑप्शन है वो क्या है, इंडिजीनियस, यानी जो घरेलू या जो आसानी से अवेलेबल हो चीजें, या वेस्ट मटेरियल वगैरह का यूज करके जो थोड़ा सा सस्ता भी पड़े, एनवायरमेंट के लिए भी अच्छा हो। सी ऑप्शन है मॉडल मेकिंग एक्सपेंसिव नहीं, model making develop critical thinking of students, बिल्कुल, क्योंकि उनको प्रॉब्लम सॉल्व करनी है ना, एनवायरमेंट में क्या क्या प्रॉब्लम है उस पर मॉडल बना के लाएंगे, कोई सॉल्यूशन निकाल करके लाएंगे, कोई मशीन जैसा कुछ बनाएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। मॉडल मेकिंग से क्या होगा, मोनोटोनी ब्रेक हो जाएगी, तो उसके लिए तो आप गाने गवा लीजिए, मोनोटोनी यानी जो नीरसता है उसी को दूर करना है तो बहुत एक्टिविटीज हैं, सीधा मॉडल ही क्यों, तो सी ऑप्शन बेटर था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा, which one of the following activities can be used by an environmental studies teacher to impart process skills. इस बार प्रोसेस स्किल, इवन इससे पहले भी प्रोसेस स्किल्स पूछी गई है, प्रक्रिया कौशल कहते हैं इनको हम, जिसमें बच्चे का दिमाग इन्वॉल्व हो, जैसे आपका ऑब्जर्व करना, क्लासिफाई करना, एक्सपेरिमेंट करना, ये सब प्रोसेस स्किल्स हैं जिससे आपकी साइंटिफिक नॉलेज, एनवायरमेंटल नॉलेज बेहतर होगी। ठीक, तो प्रोसेस स्किल्स किससे बेहतर होंगी, किस एक एक्टिविटी से, डांस से, रेसिटेशन से, वाचन करवाने से, सिंगिंग से नहीं, गार्डनिंग से, क्योंकि जब बच्चा एक एक्टिविटी करेगा उसको ऑब्जर्व करेगा, तो ऑब्जर्वेशन क्या है, एक प्रोसेस स्किल है।
पांच छह प्रोसेस स्किल्स हैं, ये मैं कराऊंगी PEDAGOGY मैराथन में, तो मतलब ईवीएस वाली। तो बागवानी करने में आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा प्लांट्स कैसे ग्रो होते हैं, कितनी मात्रा में उनको कब क्या देना है, कब सनलाइट देनी है, क्या एक्स्ट्रा वीड्स निकालने हैं। तो ये ऑब्जर्वेशन नाम की एक प्रोसेस स्किल आपकी डेवलप होगी। किसी और चीज में क्लासिफिकेशन हो सकती है, किसी और चीज में एक्सपेरिमेंटेशन हो सकती है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा एक बार, ये क्या कहता है? Two pots were placed in the garden and in both of them seeds of beans were sown. यानी दो बर्तन रखे गए बगीचे में और दोनों में सीड्स लगाए गए। एक के अंदर जो एक बर्तन है उसके अंदर क्या लगाया गया? बीन्स। ठीक, एक बर्तन को छाया में और दूसरे सूर्य के प्रकाश में रख दिया। राधा को प्रतिदिन अवलोकन करने का रिकॉर्ड रखने के लिए कहा गया। Of beans were sown. Teacher asked Radha to put two pots at two different places, एक को शेड में और एक को सनलाइट में, और उनका रिकॉर्ड यानी उनको ऑब्जर्व करे कि जो शेड में रखा गया था वो कैसे मुरझाया या क्या हुआ, या फिर जो सनलाइट में रखा गया था उस पर क्या प्रभाव पड़ा। तो अब राधा की कौन सी प्रोसेस स्किल यहाँ डेवलप होगी? सिंपल बात है, इससे कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। भाई ऑब्जर्व करेगा, करेगा बच्चा, कॉन्फिडेंस की बात कहाँ से हो रही है, कोई स्पीच देने को थोड़ी कहा है। डेवलपिंग हर ऑब्जर्वेशन स्किल्स, बिल्कुल बच्चा अवलोकन करेगा कैसे सीड जर्मिनेट होगा, कैसे एक एक दिन में वो मुरझाएगा, बनेगा, पानी कब दिया जा रहा है, उससे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ऑब्जर्वेशन स्किल्स आपकी बेटर होती हैं जब आप बच्चे को कोई ऐसी एक्टिविटी देते हैं जिसमें उसको ऑब्जर्व करना पड़े डेली बेसिस पे। कॉन्सेप्ट प्रेजेंट किया जाएगा, पंक्चुअलिटी आ जाएगी, जी नहीं। B option is the right answer या बेस्ट आंसर बाकी चारों से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटियथ देखिएगा क्या है ये, how can an EVS teacher, how can an EVS teacher make her students a best protector of the environment. भाई आप ईवीएस के टीचर हैं, पर्यावरण अध्ययन पढ़ाते हैं, अपने विद्यार्थियों को एक पर्यावरण संरक्षक के रूप में कि आप पर्यावरण को बचाएं भी, पर्यावरण को क्या करें, बचाएं भी। तो एक पर्यावरण संरक्षक के रूप में कैसे बेहतर काम कर सकते हैं, ये पूछा है हमसे। देखिएगा देखिएगा अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कहता है, एक पर्यावरण अध्यापक हैं, क्या करेंगे, एनवायरमेंट के प्रति बच्चे प्रोटेक्ट करें उसको, asking them to reuse, recycle and and recycle the products, चलो ठीक है। Asking them to develop new resources, कोई सेंस नहीं है। Making them to be caretaker of one plant और ट्री ऑफ their locality, चलो ये भी ठीक लग रहा है, ये भी ठीक था। Asking them not to harm the nature, अब ये not to harm the nature मतलब सीधा हार्म ही करेंगे। हार्म प्रोटेक्टर का मतलब है वो कुछ और एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालें, उसको बेहतर बनाने में, एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने में। तो हा, हानि ना पहुंचाने को तो पूरी दुनिया कहती है, कहता कौन है कि हानि पहुंचाओ, तो इससे तो वो प्रोटेक्टर नहीं बन जाएंगे, ज्ञान से प्रोटेक्टर नहीं बनेंगे जब तक उनको कोई एक्टिविटी करने को नहीं दी जाएगी। पहला ऑप्शन है जब आप उनको कहते हैं रीयूज करो, रिसाइकल करो प्रोडक्ट्स को, तो सारे बच्चे रिसाइकल कर ले। मान लो बिस्लरी की बॉटल आए खरीद के, अब उसको रिसाइकल भी खुद ही कर लें, भाई उसको रीयूज तो चलो कर भी सकते हैं, रिसाइकल बच्चा कैसे करेगा सारी चीजें, लेकिन ठीक है कुछ हद तक। लेकिन इन सबसे बेहतर है जब आपने बच्चे को कहा कि एक प्लांट लो और उसका ध्यान रखो, making them to be caretaker of one plant और ट्री ऑफ their locality, यानी आसपास कोई एक पौधा है घर के बाहर या पार्क में या आसपास की किसी जो भी सराउंडिंग है, एक पौधे को गोद ले लो, यानी उसको कहो ये मेरा बच्चा है, आज से इसका मैं ध्यान रखूंगा, उसको पानी दो, उसमें अगर कोई एक्स्ट्रा घास है उसको हटाओ, मतलब वो अपने आप रिस्पॉन्सिबल फील करने लगेगा, उसके अंदर वो केयर का भाव अपने आप डेवलप होगा जब वो ये एक्टिविटी खुद से करेगा। तो ये बेस्ट ऑप्शन है कि बच्चे से आप रियल लाइफ एक्टिविटी करा रहे हो। C option is the right answer. Question number 21 देखिएगा, 9 क्वेश्चन और हैं इसके बाद। क्वेश्चन नंबर 21 कहता है which one of the following is और are achieved through inquiry based learning, यानी कि उद्देश्य खोज आधारित शिक्षण से क्या प्राप्त होगा। इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग यानी बच्चा जहां इंक्वायरी करे, जहां क्वेश्चनिंग करे, जहां एक्सप्लोर करे, एनवायरमेंट का अन्वेषण करे, डिस्कवर करे चीजें। बताइएगा फटाफट से, फटाफट बताइएगा। पहला ऑप्शन है enhancement in curiosity of the student, यानी बच्चे की जिज्ञासा बढ़ेगी, बिल्कुल कह सकते हैं, ठीक है ना। कितनी देर तक क्लास चलेगा मैम? ये डॉलर के बैग भर के पूछ रहे हैं शहबाज, शाहबाज, शाहबाज क्लास का हम समय पहले से निर्धारित कैसे करेंगे, है ना। 1 से सवा घंटा लग जाता है ये 30 क्वेश्चंस, क्योंकि बड़े क्वेश्चन है, लेंदी क्वेश्चंस हैं, तो मुझे लगता है अगले 15-20 मिनट तक खत्म कर देंगे हम, सवा दस तक अगर मैं प्रेडिक्ट करना चाहूं तो। एनहेंसमेंट इन क्यूरियोसिटी आप कहें 2 मिनट में करा देते हैं, है ना, सीधा आंसर ही डिस्कस कर लेंगे। डी ऑप्शन कह रहे हैं 60% लोग, यानी इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग, यानी जहां बच्चा इंक्वायर करे, खोज करे। क्या हो गया भाई? पहला ऑप्शन है enhancement in curiosity of the student, यानी जिज्ञासा को बढ़ाएंगे तो बच्चा इंक्वायरी करेगा, अगर जिज्ञासु होगा क्वेश्चंस पूछेगा, एनवायरनमेंट में चीजों को ऑब्जर्व करेगा, एक्टिविटीज करेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आता है स्टूडेंट्स एंगेजमेंट इन लर्निंग, यानी विद्यार्थियों की सीखने में व्यस्तता, यानी वो एंगेज रहे, चलो ठीक है। Social interaction among students, developing lower order cognitive processes. देखो लोअर ऑर्डर कॉग्निटिव प्रोसेसेस से काम चलना नहीं है, तो हम कहेंगे ए बी और सी सही है। ए बी और सी का ऑप्शन भी है, हाँ डी ऑप्शन है, ठीक है ना। कि इससे क्या होगा कि बच्चे की जिज्ञासा में वृद्धि हो, सीखने में व्यस्त होगा, एंगेज होगा, तो क्या होगा उससे खोज करने में इंटरेस्ट बढ़ेगा। निम्न स्तरीय नहीं, हाई स्तरीय, यानी हाई Higher order thinking skills, HOTS, जिसको हम ब्लूम टैक्सोनॉमी में पढ़ते हैं। तो 21 का डी। क्वेश्चन नंबर 22 देखिएगा एक बार, ये कहता है experiential learning is important for improving the learning abilities of students, which one of the following can be achieved through experiential learning. Experiential learning क्या है? अनुभवजन्य अधिगम, यानी बच्चे को आप अनुभव दे रहे हो उस अधिगम का जो आप उसको कराने की कोशिश कर रहे हो। तो छात्रों में शिक्षण योग्यता सुधारने के लिए अनुभवजन्य शिक्षण महत्वपूर्ण है। आप उसको फील्ड ट्रिप पे ले गए, एक अनुभव दिया, कोई एक्टिविटी कराई, प्लांट को, सीड को एक प्रॉपर उसको काम दिया कि भाई इसको बो करके देखो कैसे ये ग्रो करेगा, जर्मिनेट होगा। इनमें से कौन सी उपलब्धि अनुभवजन्य शिक्षण से प्राप्त की जा सकती है? यानी जब आप बच्चों को एक्सपीरियंशियल लर्निंग दे रहे हैं तो कौन सी एक चीज अचीव कर पाएंगे वो? सेंसरी एक्सपीरियंसेस, हाँ ठीक है, कॉन्क्रीट एक्सपीरियंसेस ठीक है, gain in more knowledge and better grades, ये तो गड़बड़ है। इंप्रूवमेंट इन प्रोसेस स्किल्स, यानी उनकी थिंकिंग, उनकी ऑब्जर्वेशन, उनका एक्सपेरिमेंटेशन, ये सब बेहतर होगा। तो ए बी और डी सही है, सी गलत है। तो A option is the right answer, जो कि आप लोग भरपूर मात्रा में सही दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा, सचिन एक बच्चा है, क्या कह रहा है देखिए एक बार पढ़िएगा, इतने मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ती हूँ। प्रथा कह रही है मैम मैंने बीएड थर्ड सेमेस्टर में CTET 2021 क्वालिफाई किया है, I am, am I eligible? बिल्कुल Pratha, no tension at all, बिल्कुल तैयारी कीजिए, जम के कीजिए, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं उससे, क्योंकि वो ईयर मैटर करता है और उस साल मतलब आपका फाइनल होना ही था, थर्ड था सेमेस्टर, फोर्थ था, डजेंट मैटर अब अभी के लिए एटलीस्ट। चलिए देखिए, अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 23, और अब तो बिल्कुल ही नहीं करता मैटर, अब तो इन्होंने बिल्कुल ही ध्यान देना छोड़ दिया। आप पहले दिन में भी हैं तब भी सीटेट के लिए आप एलिजिबल हैं। यार एसएसटी के नोट्स नहीं मिलेंगे, बच्चे की जान लोगे, अगली बार के लिए सोचेंगे, क्योंकि नोट्स मतलब नोट्स, और नोट्स पे काम करना पड़ता है फिर, अदरवाइज तो पूरी एनसीईआरटी छपवा के दे दें आपको, नोट्स ही हैं फिर वो भी। बहुत अच्छा पढ़ाती हूँ मैम, लव you, धन्यवाद अभी, thank you so much ma'am, जल्दी मिलेंगे हम। ओके दीदी, ओके स्नेहा, संडे मिलेंगे भाई, संडे ऑफलाइन क्लास है आपकी, फ्री फ्री फ्री। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, Sachin comes from a socio economically disadvantaged background. Sachin एक बच्चा है जो आर्थिक रूप से अभावग्रस्त पृष्ठभूमि से आता है, यानी थोड़े गरीब परिवार से आता है, सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस अच्छा नहीं है। Mrs Khurana his class teacher, Mrs Khurana है उसकी कक्षा अध्यापिका, should help Sachin and create a classroom background और एनवायरनमेंट विच। अब मिसेस खुराना को, क्यों जो कि वो उसकी कक्षा अध्यापिका है, तो उनको कैसा वातावरण देना चाहिए और किस तरह की मदद सचिन को देनी चाहिए। पहला ऑप्शन है values his cultural and social background, यानी जिस भी बैकग्राउंड से वो आता है, चाहे वो सोशियो इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज बैकग्राउंड से आए, किसी और हाशिए से अगर वो आ रहा है जाति के आधार पे या आर्थिक स्थिति के आधार पर, तो उसके एनवायरनमेंट को, उसके संस्कृति को, परिवेश को वैल्यू देंगी, सम्मान से देखा जाएगा। जो भी बच्चा घर से लेके आता है उसको वैल्यूएबल हम मानते हैं, ये बात समझनी होगी। फिर आता है B option, discourages the use of his vernacular language and focuses on English, यानी उसकी जो मातृभाषा है, जो क्षेत्रीय भाषा है, उसको डिस्करेज करेंगे, हतोत्साहित करेंगे। आपकी थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला से लेकर के, पुरानी एनईपी से लेकर के, कोठारी आयोग जो शुरुआत में बात कर रहे थे, एनसीएफ से लेकर के, एनईपी से लेकर के, कोई दुनिया में बच्चे की मातृभाषा को नकारने की बात नहीं करता। Categorizes him into a separate group, separate मतलब segregation is against the law of nature, अलगाव प्रकृति के नियमों के खिलाफ है। तो सेपरेट तो आप बच्चे को कर ही नहीं सकते, अलग थलग तो आप बच्चे को कर ही नहीं सकते। डी ऑप्शन है teaches him etiquettes and manners which she feels he lacks, यानी उसे वे शिष्टाचार और आदतें सिखाएँगी कि बेटा चम्मच और कांटे से खाते हैं स्कूल में, तो तुम कैसे हाथ से खा सकते हो और व्हाटएवर, ठीक। एटिकेट सिखाएँगी मैडम उसको आते ही, पहले भैया उसको कंफर्टेबल तो हो जाने दो एनवायरनमेंट में। और किसने कहा है जो आप एटिकेट सिखा रहे हो वही फाइनल है दुनिया में। तो teaches him etiquettes and manners which she feels he lacks, मतलब वो एक पर्टिकुलर संस्कृति या समाज से आ रहा है तो वो जो भी है उसके पास सब खराब है, ये हम नहीं करते, बच्चे के बैकग्राउंड को नेगेटिव नहीं दर्शाते, ये बाद में सीख जाएगा समय और एनवायरनमेंट के साथ जो चीजें सीखनी होंगी। तो values his cultural and social background, और सिर्फ उसी को क्यों, फिर तो एटिकेट्स तो हम सबको भी सिखा सकते हैं। तो उसके सांस्कृतिक और सामाजिक परिवेश को सम्मान से देखा जाए, ये सबसे बड़ी हेल्प हो जाएगी बच्चे की, और उसके लिए एक अच्छा एनवायरनमेंट साबित होगा जब उसको कंफर्टेबल या इमोशनली सेफ फील होगा जिस एनवायरनमेंट में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ देखिएगा और जवाब दीजिएगा। कोई रोम रोम कर रहा है, कहाँ से, वो भी महाराष्ट्र से। बहुत बढ़िया, नाम ले लिया आपका वैशाली के ए। ईवीएस के नोट्स दे दीजिए, आपके ऑनलाइन एग्जाम के पीवाईक्यू सब वीडियोस देखे, एग्जाम निकलेगा, बिल्कुल निकलेगा वैशाली, है ना। ट्रस्ट करके पढ़ना होता है जो भी आप पढ़ रहे हैं। नेफ्यू बोल रहा है कि जब आप गलती करते हो तो आपकी मैम आपकी पिटाई मोबाइल से बाहर आके करती हैं क्या? यस यस प्रभा, उसको बताना कि हाँ ऐसा एक कॉन्सेप्ट होता है, उसके दिमाग में एक ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्ट भर दो, एक नए कॉन्सेप्शन क्रिएट कर दो। पढ़ते हैं ना हम रॉन्ग कॉन्सेप्शंस, उसको बोल दो हाँ ऐसा होता है, ऐसे हाथ आता है भूत की तरह और लग जाता है, मतलब पिटाई तो बच्चों के डर <laughs> बैठा हुआ है, ऐसे खतरनाक माँ बाप और टीचर्स हैं कि <laughs> देखिएगा एक बार। अगर हम बात करें किसकी, क्वेश्चन नंबर 24 की, which one out of the following can help a teacher to make his EVS classroom effective, यानी ईवीएस कक्षा को प्रभावशाली बनाने के लिए कौन सा तरीका सही है। Ma'am from where we can get good SST notes for paper 2, Divyanjali कह रही हैं एनसीईआरटीज, एनसीईआरटीज, एनसीईआरटीज। अगर आप यूट्यूब पे एनसीईआरटी समरी देख सकते हैं, एनसीईआरटी बुक्स, ये लोग शायद यूपीएससी वाले भी पढ़ते हैं ना, मैं ये नहीं कह रही हूँ यूपीएससी की तैयारी कर लो जाके, बट आ, क्या कहते हैं उसको पढ़ते तो है ही ना ये सिक्स टू ट्वेल्थ तक के लिए, तो अगर किसी के नोट्स मिल जाए वो, क्योंकि आपको एज it is मिलना है पेपर में, बिल्कुल लैंग्वेज एनसीईआरटी वाली आएगी, एकदम एक एक लाइन उठ के आती है, तो वो एनसीईआरटी तो आपको पढ़नी पड़ेगी, है ना।
देखिएगा तो उनके नोट्स पढ़ लीजिए, किसी कोई वीडियो देख लीजिए समरी जिसने कराई हो। अदरवाइज 500 पेज मत पढ़ने बैठ जाना कोई किताब खरीद के इस टाइम पे, मुश्किल हो जाएगा, पेपर में ज्यादा समय नहीं है। और उसमें भी फिर वो जिस्ट होगा, जिस्ट से काम नहीं चलेगा, वो लाइन टू लाइन आपको चीजें एनसीईआरटी से उठ करके रखी हुई होनी चाहिए अगर नोट्स भी बनाए किसी ने तो। देखिएगा क्वेश्चन नंबर है आपका 24, पूछा है कौन सा एक टीचर है जो ईवीएस को बेहतर कौन सी एक तरीका बना सकता है। गार्डन ऑफ स्कूल, यानी अध्यापन, अगर आप पर्यावरण अध्ययन सिखाना चाह रहे हैं तो कौन सी जगह बढ़िया है स्कूल में? गार्डन, हाँ बगीचा है, वहां पे भी एनवायरमेंट के बारे में सीखेगा। कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, संप्रेषण की तकनीक, फोन, या इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टीवी। तो हम ये कहेंगे ए और सी दोनों सही हैं। अब आप ये कहेंगे कम्युनिकेशन को तो हटा दिया, क्योंकि कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में उतनी रियल लाइफ चीजें नहीं दिखाई जाती हैं। जैसे मान लीजिए फोन पे बात कर रहे हो आप, या टीवी ही है, अगर उसकी बात करें तो वो एक तरफा बात ज्यादा है। जबकि आईसीटी, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेटर कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जो आपके सामने ये बोर्ड है उसी का एक एग्जाम्पल है। ये जो कैमरा से आप एजुकेशन ले रहे हैं, तो इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से जिसमें वीडियो दिखाई जा सकती है, जिसमें कोई एक्सपेरिमेंट आपको कराया जा सकता है, ए आर वी आर लगा करके कुछ आपको एक्सपीरियंस डायरेक्ट कराया जा सकता है, तो आईसीटी बहुत अच्छा होता है एजुकेशन के लिए, याद रखिएगा। तो सी सही है और गार्डन तो है ही रियल लाइफ, तो A option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे, सिर्फ ए नहीं होगा क्योंकि सी को हम नकार नहीं सकते, आईसीटी, क्योंकि सारी चीजें आप गार्डन में नहीं दिखा सकते ना, जो चीजें नहीं दिखा सकते उसको आईसीटी के माध्यम से दिखाओगे। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा, Mrs Mehra wants to assess her students, यानी मिसेस मेहरा एक टीचर हैं और वो अपने विद्यार्थियों का आकलन करना चाहती हैं फॉर इंटरपर्सनल और सोशल क्वालिटीज। इंटरपर्सनल यानी वो आपस में एक दूसरे के साथ कैसे व्यवहार करते हैं, उनकी सामाजिक क्वालिटीज जैसे कोऑपरेशन, लीडरशिप, इस तरह की चीजों में वो कैसे हैं। <laughs> कोई कह रहा है मैम आप जेंडर बायस करती हो, पोल वाले भैया को तुरंत दिखा दिया था, पोल वाली मैडम को नहीं दिखाया है। अरे पोल वाले भैया मान गए थे, पोल वाली मैडम को मना लेंगे किस दिन, दिखा देंगे, हैं? इसमें जेंडर बायसनेस कुछ नहीं, पोल वाली मैडम को पोल वाले भैया पहले दिखा चुके हैं, व्लॉग्स में देखिए जरा जाके। देखिए क्वेश्चन नंबर 25, अरे हमारा एक व्लॉग चैनल भी तो था, इतने सारे व्लॉग्स बने हुए हैं बट डाले ही नहीं, याद ही नहीं, पेपर के चक्कर में बौरा गए हैं। श्रीमती मेहरा अपने छात्रों के परस्पर संबंधों, सामाजिक विशेषताओं, गुणों का विकास करना चाहती हैं। उसके लिए वे अपनी पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में किस आकलन के साधन का उपयोग करें, यानी वो चाहते हैं कि बच्चे सोशली कैसे बिहेव कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, या उनमें सोशल स्किल्स, कोऑपरेशन की भावना, टीम लीडरशिप की भावना, हार जीत को एक्सेप्ट करने की भावना, ये सब विकसित हो। इसके लिए वो क्या करें? पेंसिल पेपर टेस्ट लें, तो इससे तो खराब और तरीका हो ही नहीं सकता, एक्टिविटी कराओ। ग्रुप एक्टिविटी, हाँ, डिस्कशन, हाँ, ग्रुप एक्टिविटी से तो पता लगेगा सोशल स्किल्स। आप कह रहे हो कि बच्चा बाकी लोगों के बीच कैसा है, कि लिख के बता दो बेटा, तो वो तो कुछ भी लिख देगा। तो एक तो ग्रुप एक्टिविटी जिसमें आप ऑब्जर्व कर पाएंगे कि वो कैसे बिहेव कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। डिस्कशन में भी पता लगता है कि सामने वाला आपकी बात को कितनी वैल्यू दे रहा है, या जो चीजें आपको नहीं पसंद वो भी आप सामने वाले से सुन करके तब जवाब दे पा रहे हैं अपने तरीके से, ठीक है। ओरल क्वेश्चंस में अगेन वो फिर बहुत ही पैसिविटी आ गई इन दोनों में, ए में और डी में, तो बी और सी ही सही है।
बी और सी का ऑप्शन है कहीं? Yes, A option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा। Question number 26, environmental studies teacher mister Mehta always carries map of India in his class because, यानी ईवीएस के एक टीचर हैं मिस्टर मेहता और वो मैप जो है मानचित्र भारत का लेकर के घूमते रहते हैं इधर से उधर क्लास में, क्योंकि ईवीएस के टीचर हैं, कभी भी जरूरत पड़ सकती है किसी भी स्टेट के बारे में कुछ भी बताने के बारे में, कोई भी पोजीशन, कोई भी जगह लोकेट करने की जरूरत पड़ सकती है। बात तो ठीक है, नहीं है? कल क्लास टाइम लेते हुए, अच्छा टीचर बुआ, अरे वाह बहुत बढ़िया अमृता, <clears throat> बहुत ही बढ़िया। देखिएगा सी ऑप्शन 95% लोग कह रहे हैं कि मिस्टर मेहता मैप लेके जा रहे हैं, इसका फायदा क्या है? Maps are well drawn and students like them, मानचित्र अच्छे प्रकार से बने होते हैं और बच्चों को पसंद होते हैं। पूछ रहे हैं भैया फायदा क्या है, ये कह रहे हैं पसंद होते हैं, पसंद तो बहुत कुछ है बच्चों को, सब ले जाएं। Students enjoy looking at maps, और भी तरीके हैं। Maps help students to understand relative positions of places and directions, ठीक है। Students stay quiet and attentive, ये सारे तरीके उतने बेहतर नहीं है जितना सी ऑप्शन है, क्योंकि इससे बच्चों को बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और मैप का यूज पता लगेगा। मैप का यूज क्या है? मानचित्र छात्रों को स्थान और दिशाओं की स्थिति समझाने के लिए। जैसे हमने अभी मैप का यूज किया था बीच में, तो उससे पता लगेगा कि अच्छा गुजरात है तो इधर यहाँ पे आपका अरेबियन सी है, तो वो या जो मध्य प्रदेश है वहां पर पानी की बाउंड्री नहीं है, तो ये रिलेटिव पोजीशन, कौन सा स्टेट किसके पास है, कहां पे क्या है, या डायरेक्शंस के लिए मैप का यूज किया जाता है। C option. Question number 27 देखिएगा, मिस्टर अर्जुन कुछ कह रहे हैं, समझिए इनकी बात को। Mister Arjun often asks interesting questions in the EVS class regarding what students saw while they were walking down the playground after games class. By this Mister Arjun is assessing students. यानी मिस्टर अर्जुन जो है एक टीचर हैं और वो क्लास में कुछ कुछ पूछते रहते हैं ऐसी चीज। अभी क्या पूछ रहे हैं वो कि पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में विद्यार्थियों से जब वो खेल के मैदान से लौटते हुए उन्होंने क्या देखा आसपास, ये पूछ रहे हैं। इससे बच्चों की कौन सी स्किल को मिस्टर अर्जुन आकलन कर पाएंगे, असेस कर पाएंगे कि बेटा जब तुम ग्राउंड से लौट रहे थे तो तुमने आसपास क्या देखा। अब जिस बच्चे की ऑब्जर्वेशन स्किल अच्छी होगी, मैं आपको कहती भी हूँ कई बार कई लोग होते हैं आसपास की दुनिया का उन्हें पता ही नहीं होता, वो बस चल रहे हैं, उनके घर के बराबर में भी अगर कोई एक बड़ा सा बोर्ड है, कोई स्कूल है, उसका भी नहीं पता उन्हें, उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया कभी, ऑब्जर्वेशन जीरो। लोग कहाँ क्या कर रहे हैं कुछ नहीं, मतलब ऑब्जर्व जीरो करते हैं, वो अपनी दुनिया में रहते हैं। हो सकता है अच्छा हो भाई, बट एटलीस्ट ऑब्जर्वेशन से बुरा कुछ नहीं होता, फायदा ही होता है ऑब्जर्वेशन से। तो ऑब्जर्वेशन स्किल्स बेहतर होंगी अगर जिन्होंने ऑब्जर्व किया होगा, जिन बच्चों ने, वो बता देंगे अच्छा ये चीजें थी, वहां पे प्लांट्स थे, ये हो रहा था, वो एक्टिविटी हो रही थी, तो वो कितने ध्यान से ऑब्जर्व कर पाता है बच्चा, इसका पता लगेगा। ये एक प्रोसेस स्किल का पार्ट है, जरूरी है।
पहले ऑब्जर्व किया होगा, बाकी सारी चीजें तो तभी आएंगी ना। क्वेश्चन नंबर 28 देखिएगा। Question number 28, which one of the following is not a good method of EVS education at primary level? यानी प्राथमिक स्तर के लिए कौन सी विधि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के लिए अच्छी नहीं है? यानी आप ईवीएस पढ़ा रहे हैं प्राइमरी लेवल पे, तो कौन सा एक तरीका सही नहीं है? Asking students to make observations, यानी विद्यार्थियों को अवलोकन के लिए कहना कि भैया ऑब्जर्व कर लो, ये मेथड सही नहीं है, क्यों, ये तो सही है। Giving conceptual facts in classroom lectures, field visits, watching documentaries, इसमें भी बच्चा एक्टिव है। लेकिन ये जो कॉन्सेप्चुअल मैप आपके फैक्ट्स हैं सिर्फ रटवा दिए जाएं कि फलानी जगह फलानी है, ये है वो है, बस रट्टे लगवाने को दे दिए जाएं, तो ये कॉन्सेप्चुअल फैक्ट हो गए, बस कॉन्सेप्ट्स की डेफिनेशंस या आपने डेटा दे दिया, तो इसमें बच्चा एक्टिव नहीं है। बाकी तीन में बच्चा एक्टिव है ज्यादा, तो यही गलत है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 29 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 29 ये क्या कहता है? Mrs Manisha wants to create a better EVS learning environment, she plans to. यानी श्रीमती मनीषा हैं, वो पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के लिए एक अच्छा वातावरण बनाना चाहती हैं, एक कॉन्ड्यूसिव एनवायरनमेंट बनाना चाहती हैं, एक बेटर एनवायरनमेंट बनाना चाहती हैं, समृद्ध एनवायरनमेंट बनाना चाहती हैं। क्या करें बताइएगा, फटाफट से जवाब दीजिएगा, क्या करें मिसेस मनीषा। स्वीटी क्या पूछ रही हैं? मैम एक क्लोज फ्रेंड इग्नोर कर रहा है, रीजन है कर रहा है, रीजन जॉब को बता रहा है, पुलिस में है, मैं क्लोज मानती हूँ, वो सिर्फ फ्रेंड मानता है, मैं अटैच्ड हूँ, दो दिन से बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रही हूँ। Sweety Gupta, it's a two way street, कितनी बार मैं सेम चीज रिपीट करूँ, आप रिलेशनशिप्स नहीं थोप सकते, है ना। आप इमोशंस फील कर लो दुनिया में, जो आपको टीवी में भी दिख जाए उसके प्रति भी वो एक अलग कहानी है, <laughs> बट जब आप ये टू वे स्ट्रीट है, दोनों लोगों का एफर्ट लगता है और जीवन में आपके आपका काम इंपॉर्टेंट है, है ना, उसको अपनी नौकरी करने दो, आप अपने जीवन में फोकस करो। इतनी बड़ी दुनिया है, 8 बिलियन लोग हैं, क्या एक छोटी सी जगह पे एक बड़े से व्यक्ति को मान करके सब कुछ लगे हुए हो, हैं, काम करो। देखो पेपर है इतने दिन बाद, कॉन्सेंट्रेट, ये हमारे दिमाग को ना रीजंस चाहिए ना करने के कोई काम, है ना, दुख मनाने के, तो जाने दो ना तेल लेने, जिसको जाना है वो आप कैसे रोक सकते हो किसी को, और जिसको रोकना है उसे भेज नहीं सकते हो। खैर आ जाओ question number 29, Mrs Manisha wants to create a better EVS learning. इतने दुख के साथ ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछते हो, मतलब ये ऑफलाइन पूछना, मैं देखती हूँ ऑफलाइन में कौन से लोग हैं, उनके फेस पे कैमरा लगाएंगे हम, ये आप ऑनलाइन में पूछ भी पाते हो उस तरह के सवाल। देखिएगा अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर, मिसेस मनीषा कह रही हैं कि भाई कैसे एनवायरमेंट, या मिसेस मनीषा अटकी हुई है एनवायरमेंट अच्छा बनाने पे और आप अटकी हुई हैं, छोड़ दो यार। देखो एक बार अगर हम बात करें डी ऑप्शन की, take extra classes every weekend, मुझे वैसे अच्छा भी लगता है कि आप लोग उतना ईज महसूस कर पाते हैं कि अपनी समस्याएं डिस्कस कर पाते हैं। ये बहुत ही जेन्युइन प्रॉब्लम्स हैं, लोगों का ध्यान भंग करने में दो ही मिनट लगते हैं किसी को भी। तो इतने जीवन को सस्ता मत बनाइए कि कोई भी आता जाता व्यक्ति आपके जो मेन मुख्य चीजें हैं आपके जीवन की, जो आपका काम है, आपकी एजुकेशन है, लाइफ है आपकी, उसको हिला करके रख दे, नहीं तो आपकी चाबी फिर दूसरों के हाथ में हमेशा रह जाएगी। देखिएगा, खैर, take extra classes every weekend, यानी अतिरिक्त, और ये अटैचमेंट अटैचमेंट ठीक हो जाता है यार, डिटैच कर दो, कुछ टाइम हो जाएगा ठीक। अब मैं ज्ञान देने लग गई हूँ क्योंकि मुझे दिख, दिख रहा है आपने इतने सीरियसली क्वेश्चन पूछा है, है ना। डिस्टेंस से सब ठीक हो जाता है, छोड़ दो। Take extra classes every weekend, हर एक वीकेंड पे एक्स्ट्रा क्लासेस लेके, इससे एनवायरमेंट कैसे ठीक होगा, नोट्स दे करके एनवायरमेंट कैसे ठीक होगा। Make them cram the notes, रट्टे लगवा करके नहीं। Conduct a survey of neighbourhood, यानी जब आप बच्चों को कहेंगे कि क्या करो बेटा, एक सर्वे करो एनवायरमेंट में जाकर के, ये बात हमें अच्छी लग रही है, मिलेंगे वैशाली, ठीक है ना। अब समझते हैं तो बेटर ईवीएस लर्निंग एनवायरनमेंट कैसे बनेगा। जब बच्चों को एक्चुअल वर्ल्ड में जाने का मौका मिलेगा तो उनके लिए ईवीएस सीखना सबसे बढ़िया कहाँ होगा, दुनिया में जाकर के फील्ड ट्रिप या जो भी उनके आसपास एक्टिविटी हो सकती है। लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए। आ, इस क्वेश्चन में मनीषा टीचर का नाम था, कोई कह रहा है मनीष <laughs> मेरा नाम खराब कर रही हैं टीचर हैं। चलिए देखिएगा, अगर हम बात करें हम्म हॉर्मोन्स, हॉर्मोन्स का चक्कर बाबू भैया, अच्छा नहीं इतने भी प्रैक्टिकल नहीं हो जाना जीवन में कि बिल्कुल मतलब फिर आप बाकी सारी चीजों को नेग्लेक्ट कर दें कि हाँ इस वजह से हो रहा है, ऐसा नहीं होता ना। देखिएगा, मेरा पीजी में ancient history, culture and archaeology paper है, KVS पीजीटी का फॉर्म फिल कर सकते हैं क्या? उसमें उन्होंने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या मांगा, एक बार वो सिलेबस वाली फाइल पढ़नी पड़ेगी नीतीश कुमार आपको, क्योंकि आपका एक बहुत ही स्पेसिफिक सा सब्जेक्ट है, तो ऐसे बिल्कुल नहीं बताया जा सकता। अर्पिता घोष कह रहे हैं दीदी लव यू, मैं वेस्ट बंगाल से हूँ, इलेवेंथ तारीख मेरा एग्जाम है, आशीर्वाद दीजिए मैम, आग लगा पाऊँ। अर्पिता आग नहीं लगा देनी है, मेटाफोरिकली लगानी है, वैसे नहीं लगानी है लिटरली। और बिल्कुल यार आ, मैं ग्यारह तारीख से पहले आपको ईवीएस और मैथ्स पूरी कोशिश करूंगी दोनों के नोट्स दे दूं, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स की मैराथन क्लासेस तो अभी नहीं हो पाएंगी, मैंने कोशिश की बट लंबा <coughs> लंबे चल रहे हैं डिस्कशंस। देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिएगा, ईवीएस और हिंदी इंग्लिश और सीडीपी के नोट्स मैं दे चुकी हूँ, तो उनको जरूर पढ़ लीजिएगा। बाकी ऑल द बेस्ट, बढ़िया करेंगे आप। EVS follows the approach of, पर्यावरण अध्ययन किस तरह के उपागम का अनुसरण करता है या अप्रोच को या किस वे को फॉलो करता है? Social constructivism, associationism, behaviourism, observational learning. देखियो इन सबसे देखो इन सबसे बेहतर है सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म। आपको पता है आपका पूरा सिलेबस एनसीएफ किस पे, रचनावाद पर बेस्ड है, और ईवीएस मतलब जो आसपास दुनिया में हो रहा है, इसलिए सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म ग्रुप में सिखाइए, एक दूसरे का सहयोग करके सीखें, वाइगोत्स्की वाली अप्रोच, ठीक है। तो A option is the right answer.